दोस्तों, आज हम आपको यूरोप महाद्वीप से जुड़ी हुई बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियां देने वाले हैं, जैसे कि यूरोप महाद्वीप का क्षेत्रफल कितना है, यहाँ की जनसंख्या एवं यूरोप महाद्वीप में स्थित नदियों के किनारे विश्व के प्रमुख देश एवं अन्य बहुत सी महत्वपूर्ण बातें जो परीक्षाओं में अक्सर पूछी जाती है। तो शुरू करते हैं यूरोप महाद्वीप एक नज़र। यूरोप महाद्वीप जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का तीसरा एवं क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का छठा, यानी कि क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का दूसरा सबसे छोटा महाद्वीप है। यूरोप एशिया से पूरी तरह जुड़ा हुआ है। यूरोप और एशिया यूरेशिया के खंड हैं। एशिया से यूरोप का विभाजन इसके पूर्व में स्थित यूराल पर्वत के जल विभाजक जैसे यूराल नदी, कैस्पियन सागर, काकेशस पर्वत श्रृंखला और दक्षिण पश्चिम में स्थित काले सागर के द्वारा होता है। यूरोप के उत्तर में आर्कटिक महासागर और अन्य जल निकाय, पश्चिम में अटलांटिक महासागर, दक्षिण में भूमध्य सागर और दक्षिण पश्चिम में काला सागर और इससे जुड़े जलमार्ग स्थित हैं। यूरोप महाद्वीप का क्षेत्रफल लगभग एक करोड़ एक लाख अस्सी हजार वर्ग किमी, जो संपूर्ण विश्व के भूभाग का 6.8 प्रतिशत है। यहाँ की जनसंख्या चौहत्तर करोड़ चौबीस लाख बावन हजार, जो संपूर्ण विश्व की 11 प्रतिशत है। यहाँ का जनसंख्या घनत्व लगभग बहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किमी रहते हैं। यूरोप महाद्वीप में कुल 50 देश स्वतंत्र, पांच देशों को सीमित मान्यता एवं चार पराधीन देश हैं। यूरोप महाद्वीप विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है। पुरातन काल में यूरोप विशेष रूप से यूनान पश्चिमी संस्कृति का जन्म स्थान है। मध्यकाल में इसी ने ईसाइयत का पोषण किया है। यूरोपीय संघ, यह संघ वर्तमान में विश्व में सबसे सफलतम क्षेत्रीय संगठन है। 28 यूरोपीय देशों का समूह है। यह पेरिस संधि उन्नीस सौ इक्यावन, रोम संधि उन्नीस सौ सत्तावन के अधीन स्थापित यूरोपीय समुदाय के आधार पर गठित किया गया है तथा एकल यूरोपीय अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, यूरोपीय संघ के लिए मैट्रिच संधि उन्नीस सौ इक्यानवे तथा एम्स्टर्डम प्रारूप संधि उन्नीस सौ सत्तानवे आदि संधियों ने इसके गठन को संपूर्णता प्रदान की। आधिकारिक रूप से इसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे माट्रिच, नीदरलैंड में हुई। यूरोपीय संघ की मुद्रा यूरो है तथा इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स, बेल्जियम में स्थित है। यूरोपीय संघ में कुल 28 देश हैं। ब्रेग्जिट का संबंध यूरोपीय संघ से ब्रिटेन के अलग होने की प्रक्रिया से है, जो कि यहाँ की जनता के मतदान के द्वारा निर्धारित किया गया है।
यूरोप के देशों में रूस क्षेत्रफल और आबादी दोनों में ही सबसे बड़ा है, जबकि वेटिकन नगर सबसे छोटा देश है। यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश एवं सबसे छोटा देश यूरोप में ही स्थित है। यूरोप को प्रायद्वीपों का महाद्वीप इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके अधिकांश देश तीन ओर से सागरों या महासागरों से घिरे हुए हैं। United Kingdom, England, Wales, Scotland और नॉर्दर्न आयरलैंड मिलकर यूनाइटेड किंगडम बनाते हैं। विश्व में सर्वाधिक लंबा समुद्री तट यूरोप महाद्वीप का ही है। विश्व का एकमात्र महाद्वीप यूरोप है जिस पर कोई मरुस्थल नहीं है। यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है। इसकी लंबाई तीन हजार छह सौ सत्तासी किमी है। वोल्गा नदी यूरोपीय रूस की सबसे लंबी नदी तथा रूस का महत्वपूर्ण जलमार्ग है। यह अल्टाई पहाड़ से निकलकर कैस्पियन सागर में गिरती है। डोन नदी काला सागर में गिरती है। इसे वोल्गा नदी से जोड़ा गया है, जिससे काला सागर होते हुए समुद्री जहाज डोन नदी के माध्यम से महाद्वीप के भीतर भाग में जा सकें। राइन नदी के व्यापार में कोयले का महत्व अधिक होने के कारण इसे कोयला ढोने वाली नदी कहा जाता है। यह विश्व की सबसे व्यस्त नदी है। डेन्यूब नदी यूरोप महाद्वीप की एक अन्य महत्वपूर्ण नदी है। इसकी लंबाई 2842 किमी है, जो ऑस्ट्रिया, बुल्गारिया, चेक, स्लोवाकिया, युगोस्लाविया, रोमानिया से होकर बढ़ती हुई यूक्रेन की सीमा के निकट काला सागर में गिरती है। डेन्यूब नदी के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना और बेलग्रेड बंदरगाह स्थित है। यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर लंदन है, जो टेम्स नदी के तट पर बसा है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, जो सीन नदी के तट पर बसा है। यह विश्व का सबसे सुंदर नगर माना जाता है तथा यह फ्रांस की राजधानी है। इसे फैशन की नगरी भी कहा जाता है। शैंपेन शराब विश्व में सबसे अधिक फ्रांस में बनती है। फ्रांस सूरा और सुंदरियों का देश भी कहा जाता है। Norway, land of midnight sun, यानी कि मध्य रात्रि सूर्य का देश नॉर्वे को कहा जाता है, क्योंकि उत्तरी क्षेत्र में मध्य मई से जुलाई के अंत तक सूर्य अस्त ही नहीं होता और नवंबर के अंत से जनवरी के अंत तक सूर्योदय ही नहीं होता। डूबते सूर्य का देश इंग्लैंड को कहते हैं। फिनलैंड हजारों झीलों वाला देश या झीलों का देश है। इटली के पीसा नामक स्थान पर आठ मंजिला ऊंची मीनार जो एक ओर झुकी हुई है, केवल तीन मीटर गहरी नींव पर टिकी इस मीनार का शिल्पकार बोनानस था। यह विश्व के सात आश्चर्यों में शामिल की जाती है। औद्योगिक क्रांति एवं पुनर्जागरण का प्रारंभ सबसे पहले यूरोप महाद्वीप में ही हुआ था। पुनर्जागरण का अग्रदूत इटली के महान कवि दांते को कहा जाता है।
बाल्कन प्रदेश अल्बानिया, बुल्गारिया, रोमानिया एवं यूनान आदि देशों को मिलाकर सम्मिलित रूप से बाल्कन प्रदेश कहा जाता है। स्कैंडिनेवियन प्रदेश यूरोप के उत्तरी क्षेत्र में नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड इत्यादि देशों के लिए प्रयुक्त नाम है। स्पेन व अफ्रीका महाद्वीप के मध्य जिब्राल्टर की जल संधि है। जिब्राल्टर जल संधि पूर्व में भूमध्य सागर को पश्चिम में अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। इसके उत्तर में यूरोप के स्पेन और जिब्राल्टर क्षेत्र हैं, जबकि दक्षिण में उत्तरी अफ्रीका के मोरक्को और सेउटा क्षेत्र हैं। यूरोप में सर्वोच्च पर्वत शिखर काकेसस पर्वत श्रेणी का एल्ब्रुज पर्वत है। रूस में स्थित एल्ब्रुज पर्वत की ऊंचाई 5642 मीटर है। यूरोप के यूक्रेन गणराज्य को विश्व के प्रमुख उत्पादक गेहूं उत्पादक क्षेत्र है, जो विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया कहलाता है। इटली विश्व का सर्वाधिक अंगूर व जैतून उत्पादक देश है। पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। <clears throat> यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण रेलमार्ग ओरिएंट रेलमार्ग है, जो फ्रांस के पेरिस नगर में टर्की के कुनस्तुनिया नगर के मध्य तक जाती है। डोवर जलडमरू मध्य से जाने वाली चैनल सुरंग यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है। इस रेलवे सुरंग की कुल लंबाई 50.45 किमी है और गहराई 75 मीटर है। विश्व का सबसे लंबा भूमिगत रेलमार्ग लंदन को पेरिस से जोड़ता है। इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है, क्योंकि यह भी भारत की तरह कृषि प्रधान देश है। यहाँ हिमालय की तरह आल्प्स पर्वत है। यूरोप में जल विद्युत का सर्वाधिक विकास इटली और स्वीडन में हुआ है। फ्रांस को हायर्न यार्ड और नॉर्वे को फ्योर्ड तटों का देश कहते हैं। इंग्लिश चैनल फ्रांस व यूरोप की मुख्य भूमि को यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है। गल्फ स्ट्रीम, यह जलधारा यूरोप का गर्म कंबल के उपनाम से जानी जाती है। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है। स्विट्जरलैंड सबसे सुंदर घड़ियों के निर्माण के लिए भी जाना जाता है। नीदरलैंड के उत्तरी सागर के तट के साथ बड़े बड़े तटबंध बनाकर समुद्र से भूमि प्राप्त की है। इन तटबंधों को डाइक कहते हैं। इस प्रकार प्राप्त भूमि को पोल्डर कहते हैं। यूरोप में शक्कर चकुंदर से बनाई जाती है। यहाँ विश्व का 50 प्रतिशत चकुंदर उत्पादित होता है। जर्मनी बिस्मार्क व हिटलर की क्रम भूमि वह दोनों विश्व युद्धों का सर्वाधिक जिम्मेदार राष्ट्र है। 1990 में जर्मनी का एकीकरण हुआ था।
स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी भूमध्य सागर में सिसली के उत्तर में लिपारी द्वीप पर स्थित है। इसमें से प्रज्वलित गैस निकलती है, जिससे आसपास का भाग प्रकाशित रहता है। इसी कारण इस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। यूरोप की स्वच्छ पानी की सबसे बड़ी झील लडोगा झील है, जिसका क्षेत्रफल 17,700 वर्ग किमी है। यह यूरोपीय रूस में स्थित है। रूस एवं टर्की दोनों देश यूरोप एवं एशिया महाद्वीप दोनों में अवस्थित है। कील नहर डेनमार्क एवं जर्मनी के मध्य स्थित है। यह झील उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है। मास्को को पांच सागरों का पतन कहा जाता है। ये पांच सागर है कैस्पियन सागर, काला सागर, बाल्टिक सागर, खेत सागर एवं लडोगा झील। नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है। ऑस्ट्रिया और इटली के बीच ब्रेनर दर्रा मार्ग प्रदान करता है। स्विट्जरलैंड और इटली के बीच ग्रेट सेंट बर्नार्ड दर्रा मार्ग प्रदान करता है। फ्रांस को भूमि एवं जलवायु की दृष्टि से लघु यूरोप कहा जाता है। फ्रांस यूरोप का एकमात्र देश है जो खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर है। इसे किसानों का देश भी कहते हैं। सामान्य ज्ञान एवं सामान्य विज्ञान के अन्य वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। GK Abhi. धन्यवाद।